मार्केट में एक तरफ तो है लेड एसिड बैटरी और इन्वर्टर्स और दूसरी तरफ है लिथियम इंटीग्रेटेड बैटरी इन्वर्टर्स। अगर आप भी लेड एसिड बैटरी से lithium battery पर शिफ्ट करने की सोच रहे हैं तो ये video आपके लिए है। आज इस video में हम बात करेंगे कि क्या एक इंटीग्रेटेड lithium battery inverter वाकई में लॉन्ग टर्म सॉल्यूशन बन सकता है, और साथ ही आपको आज एक ऐसा दमदार lithium battery inverter दिखाऊंगा जिसने मार्केट में धूम मचा रखी है। और हाँ, इस प्रोडक्ट के प्राइस मैं आपको video के एंड में बताऊंगा, तो video को एंड तक जरूर देखना। चलिए video को शुरू करते हैं। इंटीग्रेटेड लिथियम बैटरीज को अच्छे से समझने के लिए आज मेरे पास है genus maxilion, और ये एक इनबिल्ट lithium battery inverter है Genus कंपनी की तरफ से। मतलब ये छोटी सी एक यूनिट है, यही इन्वर्टर है, इसी के अंदर बैटरी है, आपको बस इसको लगाना है और आपके अप्लायंसेस चल जाएंगे। इसके अंदर 1000 VA का प्योर sinewave inverter है जिसकी लोड कैपेसिटी है 800 वाट और साथ में 1280 वाट आवर की lithium battery है जो कि 165 AH की लेड एसिड बैटरी के बराबर बैकअप देती है और उससे ज्यादा सालों के लिए। मतलब आप इस पर घर का सारा बेसिक लोड चला सकते हैं और आधा एचपी का पानी का पंप भी चला सकते हैं। इस बैटरी से आप 400 वाट के बल्ब लोड को 3 घंटे 20 मिनट तक चला सकते हैं। और आपको बता दूं, ये लाइफ PO4 battery है जिसमें बेस्ट क्वालिटी के ए ग्रेड सेल्स का यूज किया गया है और इसमें बैटरी मैनेजमेंट सिस्टम भी लगा है जो कि लिथियम सेल्स को मॉनिटर करता रहता है और कोई भी प्रॉब्लम होने पर उनको बंद कर देता है। मतलब ये कंप्लीटली सेफ है, इसमें से कोई हार्मफुल गैसेस नहीं निकलती, एसिड का भी कोई यूज नहीं है, मतलब आपकी फैमिली की हेल्थ के लिए भी ये सेफ है। अब इसके फायदे सुनिए। ये छोटे साइज का है और इसका वजन 27 किलो है, यानी कि लेड एसिड बैटरी के आधे से भी कम। आप इसको इजीली कहीं भी लगा सकते हैं बिना जगह घेरे, यानी कि छोटी शॉप्स, ऑफिसेज और घर के लिए तो ये बेस्ट है। डिजाइन भी काफी अच्छा है और दिखने में भी अच्छा लगता है। इसकी कोई मेंटेनेंस भी नहीं है, एक बार इंस्टॉल करने के बाद आपको सालों साल इसको देखने की भी जरूरत नहीं है। कुछ टेक्निकल features की बात करूं तो इसमें डुअल डिस्प्ले है, एलईडी और एलसीडी दोनों। 18 एम्पियर की फास्ट चार्जिंग है जिससे ये 4 से 5 घंटे में फुल चार्ज हो जाता है, जिससे कि आपकी पूरे साल में लगभग 3500 रुपए की बचत होती है। इन्वर्टर के अंदर डीएसपी और एएसआईसी टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है जिससे काफी सारी प्रोटेक्शंस मिलती हैं और इसकी परफॉर्मेंस भी बढ़िया हो जाती है। प्रोटेक्शंस की बात करें तो इसमें overload, short circuit, low battery, overheating, wiring faults और मेंस फ्यूज ट्रिपिंग जैसी प्रोटेक्शंस हैं। इन सब की वजह से बैटरी की लाइफ और परफॉर्मेंस दोनों बढ़ जाती हैं। यूपीएस और नॉर्मल मोड सेलेक्ट करने का भी ऑप्शन है और ऑटोमेटिक लो बैटरी और हाई बैटरी कटआउट का फीचर भी है। कुल मिलाकर lithium battery inverter के इस सेटअप में वो सारी advantages हैं जो लेड एसिड बैटरी में नहीं होती। लेड एसिड बैटरी जो कि हम सबके घरों में लगी हैं, उनमें दिक्कत क्या है? काफी सारी दिक्कतें हैं जिनको आज तक हम लोग इग्नोर करते आए हैं क्योंकि हमारे पास कोई ऑप्शन ही नहीं था। जैसे उनमें वजन काफी ज्यादा होता है, 60 किलो की एक लेड एसिड बैटरी होती है जिसको खिसकाने में जान निकल जाती है। साथ ही उन्हें जगह भी काफी चाहिए, तो अगर आपकी कोई छोटी शॉप है, छोटा फ्लैट है या फिर छोटा ऑफिस है तो वहां पर लेड एसिड बैटरी रखने में दिक्कत आ सकती है क्योंकि वो जगह काफी घेरती है। इसके अलावा उनकी मेंटेनेंस काफी ज्यादा होती है, हर कुछ महीनों में आपको उनका पानी चेक करना पड़ता है, पानी डालना पड़ता है। साथ ही उनमें से हार्मफुल गैसेस निकलती हैं और उनमें एसिड का भी यूज होता है, जिस वजह से आप उनको घर के अंदर नहीं रख सकते और अगर रखते हैं तो आप अपने फैमिली मेंबर्स की हेल्थ खराब कर रहे हैं। ये तो छोटी मोटी दिक्कतें थी, इसके अलावा कुछ टेक्निकल दिक्कतें भी हैं, जैसे लेड एसिड बैटरी को फुल चार्ज होने में 8 से 10 घंटे लगते हैं। तो अगर आप किसी ऐसे एरिया में रहते हैं जहां पर काफी जल्दी पावर कट होता रहता है तो आपकी बैटरी कभी भी फुल चार्ज हो ही नहीं पाएगी। इसके अलावा एक लेड एसिड बैटरी भले ही 5 से 6 साल चल जाती है, लेकिन उसकी परफॉर्मेंस समय के साथ साथ गिरती चली जाती है। मतलब एक 5-6 साल पुरानी लेड एसिड बैटरी उतना बैकअप नहीं दे पाएगी जितनी एक नई लेड एसिड बैटरी देती है। इसीलिए मार्केट में लिथियम बैटरीज आने लगी हैं जिनमें ये सारी दिक्कतें नहीं होती। Genus Maxilion lithium battery inverter के ऊपर आपको दो वारंटी मिलती है। पहली है इसके अंदर लगे हुए Inverter की, जो कि 3 साल की है, और दूसरी है बैटरी की, जो कि 5 साल की है। बैटरी की वारंटी भले ही 5 साल की हो, लेकिन इसकी लाइफ साइकिल्स 3500 है, जिससे ये 10 से 12 साल तक आराम से चल जाएगी। और अगर प्राइस की बात करूं तो इसका प्राइस 36,000 से 38,000 के आसपास है और अभी इस पर काफी बढ़िया ऑफर चल रहे हैं। आप इसको डायरेक्ट Genus की वेबसाइट से भी खरीद सकते हैं, Amazon और Flipkart पर भी अवेलेबल है, या फिर अपने घर के आसपास किसी डीलर के थ्रू भी आप इसको परचेज कर सकते हैं। ज़्यादा डिटेल्स के लिए स्क्रीन पर आपको नंबर दिख रहा है, आप इस पर कॉल कर सकते हैं, या फिर ये सारी डिटेल्स video के डिस्क्रिप्शन में भी चेकआउट कर सकते हैं। तो अगर आपको ये video पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनके काम की ये video हो सकती है। और अगर आपको ऐसे टॉपिक्स के ऊपर वीडियोस देखना पसंद है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching the video. Good bye.